Hello everyone, कैसे हैं आप लोग? मैं उम्मीद करता हूं कि आप सब लोग अच्छे होंगे और आपकी तैयारी भी बेहतरीन तरीके से चल रही होगी। और जो साथी हमारे चैनल पे पहली बार आए हैं, सबसे पहले आप चैनल को सब्सक्राइब कर लीजिए, साथ में बेल आइकन को प्रेस कर लीजिए ताकि अगली बार कोई भी वीडियो डालूं तो सबसे पहले नोटिफिकेशन आप तक पहुंचे और आपकी तैयारी और बेहतरीन तरीके से संभव हो सके। वैसे साथी जो हमारे साथ पहले से जुड़े हुए हैं उनको पता होगा कि हम लोग एक नए सीरीज की शुरुआत किए हैं जिसमें हम लोग बात कर रहे हैं ugc net paper one में पूछे जाने वाले महत्वपूर्ण सवालों के बारे में, महत्वपूर्ण टॉपिक्स के बारे में। वैसे टॉपिक्स जिनसे हमेशा ये लोग सवाल पूछते हैं, आप किसी भी ईयर का पेपर उठा के देखें, किसी भी शिफ्ट का पेपर उठा के देखें, हर एक शिफ्ट में लगभग इन सारे टॉपिक से सवाल पूछे जाते हैं। तो अभी जो हम लोग पिछले तीन चार लेक्चर से बात कर रहे हैं वह Research Aptitude से आने वाले सवाल के बारे में बात कर रहे हैं कि Research Aptitude वाले चैप्टर में वैसे कौन-कौन से टॉपिक हैं जहां से लोग सवाल पूछते हैं। तो उसी सीरीज़ में आज हमारा चौथा लेक्चर है। यदि आपने प्रीवियस तीन वीडियोस को नहीं देखा है तो आप चैनल के प्लेलिस्ट में जाएँ और आप वहां से जा कर के देख सकते हैं, या फिर आप यूट्यूब पे डायरेक्ट सर्च करोगे हैशटैग TargetJRFMay2021, तब आपको सबसे ऊपर में मेरा वीडियो मिल जाएगा, आप वहां से देख लेना और साथ में नोट्स तैयार कर लेना। तो चलिए फिर बिना देर के हुए शुरुआत करते हैं। मैं उम्मीद करता हूं कि आप सब लोग अच्छे ही होंगे और पढ़ाई भी कर रहे होंगे। तो चलो फिर स्टार्ट करते हैं। आज जो हम लोग बात करने वाले हैं वह रिसर्च रिपोर्ट के बारे में बात करने वाले हैं। देखो, एक दो सवाल यहाँ से पक्का पूछा जाता है, इसलिए आप ध्यान से देखना। एक सवाल पूछा जाता है आपसे फॉर्मेट से, MLA क्या होता है और APA क्या होता है। ये दो प्रकार का स्टाइल होता है जिसमें रिसर्च को लिखा जाता है। जैसे लास्ट में जब आप बिब्लियोग्राफी पढ़ते हो ना, जिसको हिंदी में संदर्भ ग्रंथ कहते हैं, तो उसको लिखने के मूलतः कई सारे तरीके हैं, लेकिन यदि मेनली बात की जाए, मुख्यतः यदि बात की जाए तो दो हैं। एक MLA है जिसको मॉडर्न लैंग्वेज एसोसिएशन कहते हैं और एक APA है जिसको अमेरिकन साइकोलॉजिकल एसोसिएशन कहते हैं। तो एक सवाल यहाँ से एकदम हंड्रेड परसेंट ये लोग फिक्स रखते हैं, तो एक सवाल यहाँ से पूछा जाएगा। और इसी में हम लोग दूसरा जो चर्चा करेंगे दूसरे टॉपिक पे, वह होगा Research Ethics के बारे में। Research Ethics यानी कि जब आप रिसर्च करोगे तो बहुत सारी चीज़ें होती हैं जो बहुत एथिकल होती हैं, वो आपको ध्यान रखना पड़ता है, क्योंकि एथिकली आप गलत करते हो तो आपका रिसर्च जो होगा वह गलत हो जाएगा, पूर्वाग्रह से ग्रसित हो जाएंगे, तो फिर रिसर्च करने का कोई मतलब नहीं रह जाता। दो बातें। और तीसरी बात हम लोग करेंगे डिजर्टेशन और थेसिस में क्या अंतर होता है। ठीक, डिजर्टेशन जैसे कहाँ पे लिखा जाता है, थेसिस कहाँ पे लिखा जाता है। डिजर्टेशन लिखते हैं तो हम लोग को कौन सा डिग्री मिलता है, थेसिस लिखते हैं तो हम लोग को कौन सा डिग्री मिलता है। तो मुख्य तौर पे हम लोग तीन बात करने वाले हैं। कौन-कौन बात करने वाले हैं? रिसर्च रिपोर्ट लिखते हैं तो उसमें MLA और APA, अ, अ, शैली में लिखते हैं, तो इसके बारे में बात करेंगे। Research Ethics के बारे में बात करेंगे और उसके साथ साथ तीसरे नंबर पे डिजर्टेशन एवं थेसिस के बारे में बात करेंगे। तो आइए एक एक करके हम लोग शुरुआत करते हैं।
सबसे पहले बात कर लेते हैं रिसर्च जो हम लोग रिपोर्ट लिखते हैं। जब आप रिसर्च कर लिए, ठीक है, आपका रिसर्च पूरा हो गया, तब आपको उसका एक फॉर्मेट तैयार करके देना होता है, उसको आप रिपोर्ट को लिख करके देना होता है। तो रिसर्च का रिपोर्ट जब लिखते हैं तो लिखने के दौरान बहुत सारी चीज़ों का ध्यान रखना पड़ता है। मुख्य तौर पे हम लोग तीन चार चीज़ों का ध्यान रखते हैं। एक तो पहला चीज़ होता है, वो होता है प्रारंभिक चीज़, ठीक है, प्रारंभिक चीज़। प्रारंभिक चीज़ में हम लोग तीन बातों का ध्यान रखते हैं और तीन बातें कौन कौन हो सकती है। पहला कि आपने जो रिसर्च किया है उसका टाइटल क्या है, शीर्षक, ठीक है, टाइटल को ध्यान रखते हैं। उसके बाद टेबल ऑफ कंटेंट्स, यानी कि जो आपकी सूची है उसमें विषय जो शामिल है उसको हम लोग दूसरे नंबर पे रखते हैं। और तीसरा जो होता है मोटे तौर पे वो होता है अब्स्ट्रैक्ट, ठीक है। अब्स्ट्रैक्ट को कंक्लूजन भी कई जगह पे कहा जाता है, सिनॉप्सिस कहा जाता है कई जगह पे, उसको हिंदी में सारांश कहते हैं या सार कहते हैं ना, कि ये आप बताओ इतना सारा बोल दिया इसका सार क्या है, गीता का सार क्या है, इस टाइप से बोलते हैं ना, ठीक है, निचोड़ बोलते हैं एकदम शुद्ध हिंदी में बोले, ठेठ हिंदी में, ठीक। आगे बात करते हैं, जब हम लोग रिसर्च रिपोर्ट जारी करेंगे तो उसमें और कौन-कौन सी चीज़ें होनी चाहिए हमारे पास। तो इसमें लिखेंगे, पहले बिंदु पे लिखिए, पहला तो उसमें आपका इंट्रोडक्शन होना चाहिए। पहला क्या होना चाहिए, इंट्रोडक्शन। किसी भी टॉपिक पे आपने रिसर्च किया तो इंट्रोडक्शन को सबसे पहले लिखेंगे। दूसरे नंबर पे रिसर्च रिपोर्ट की बात कर रहे हैं, इसी ढर्रे पे, ठीक है, इसी तर्ज पे पूरा का पूरा थीसिस भी लिखा जाता है। दूसरा, आप लिटरेचर रिव्यू करते हैं, साहित्य समीक्षा, अंग्रेजी में लिटरेचर रिव्यू कहते हैं, रिव्यू ऑफ लिटरेचर, जिसमें उस टॉपिक से रिलेटेड टेक्स्ट का अध्ययन करते हैं आप और उसमें कौन-कौन सी कमी है और फिर आपको वह जो साहित्य है वह किस तरीके से आपके शोध में मदद किया है उसके बारे में बात करते हैं वहाँ पर। तीसरे नंबर पे आप बताते हैं कि जब आपने रिसर्च किया तो आपने किस मेथोडोलॉजी का इस्तेमाल किया था, ठीक है, तो इन इन सारे चीज़ों का ध्यान रखना है, ठीक है, इसी ऑर्डर में आप लिखते चलो। चौथे नंबर पे आपको बताना होगा कि उसका रिजल्ट क्या हुआ, उसका परिणाम, ठीक है, परिणाम बताना होगा। पांचवें नंबर पे लिखिए, उस पर फिर डिस्कशंस होंगे। जब डिस्कशंस होंगे तभी तो रिसर्च, इसका नाम इसलिए ना ताकि फिर आपके रिसर्च में कोई कमी रह गया हो तो फिर उस पर कोई और व्यक्ति रिसर्च करेगा, तो उस रिसर्च के लिए उस पर डिस्कशन होना ज़रूरी है। उसके बाद छठे नंबर पे आप चर्चा करते हैं रिकमेंडेशन की, ठीक है, रिकमेंडेशन की चर्चा करते हैं कि जब आप रिसर्च कर रहे थे तो कई लोगों ने आपको रिकमेंड किया होगा यहाँ जाने के लिए, वहाँ जाने के लिए, उनकी मदद के लिए, उनकी मदद के लिए, तो इन सभी लोगों का आप, आप यहाँ पे धन्यवाद ज्ञापन करते हैं। कई जगहों पे पहले भी किया जाता है। तो यह बीच वाला हिस्सा था, ठीक है, ये ऊपर वाला हिस्सा था प्रारंभिक हिस्सा, ये मेन वाला हिस्सा था। और लास्ट में जो होता है रिसर्च रिपोर्ट में, लास्ट में इसको पेज बदल लेते हैं हम लोग, भर गया था ना, है ना। लास्ट वाला जो होता है ना, लास्ट वाले हिस्से में हम लोग क्या करते हैं, बिब्लियोग्राफी लिखते हैं। क्या लिखते हैं, बिब्लियोग्राफी।
बिब्लियोग्राफी क्या होता है साथियों, जब आप किताब पढ़ोगे, कोई भी चैप्टर पढ़ोगे या फिर कोई भी किताब पढ़ते हो तो लास्ट में जाओगे ना तो किताबों की एक सूची रहती है, एक लंबी सी लिस्ट रहती है, उसमें राइटर का नाम है, प्रकाशक का नाम है, प्रकाशन का नाम है, उसके बाद किताब का नाम है, उसके साथ साथ ईयर का नाम रहता है कि किस साल में यह किताब छपा है और कहाँ से छपा है, प्लेस का नाम भी रहता है। उसी को दरअसल बोलते हैं, उस लिस्ट को पूरा का पूरा बिब्लियोग्राफी कहा जाता है। ठीक, हिंदी में इसको संदर्भ ग्रंथ कहते हैं या फिर इसको कई लोग ग्रंथ सूची भी कहते हैं। तो आपको जो पसंद हो आप कह सकते हैं। आप, मैं सजेस्ट करूंगा आप बिब्लियोग्राफी कहना, क्योंकि उधर आप कंफ्यूज हो सकते हो लेकिन इधर नहीं। ठीक, और उसके बाद अपेंडिसेज होते हैं। ठीक है, अपेंडिसेज होते हैं, इसमें भी आप टेक्स्ट वगैरह के बारे में ही बात करते हैं, लेकिन उस तरीके से नहीं जैसे बिब्लियोग्राफी में हम लोग पूरी तरीके से डिटेल अकाउंट देते हैं, उस तरीके से नहीं। तो यह टोटल का एक रिसर्च फॉर्मेट था, एक रिसर्च रिपोर्ट इस फॉर्मेट पे लिखा जाता है। इस तरीके से आप लिखोगे तब जाकर के आपका एक बेहतर रिसर्च कहलाएगा। अब हम लोग बात करते हैं कि जब हम लोग फॉर्मेटिंग करते हैं, लास्ट में जब बिब्लियोग्राफी की बात आती है तो फॉर्मेटिंग के लिए हमारे पास कई तरह के स्टाइल चल करके आते हैं। एक शिकागो स्टाइल है जो भारत के कई विश्वविद्यालय में उसको फॉलो भी किया जाता है, जैसे डीयू में शिकागो स्टाइल में कई सारी चीज़ें लिखी जाती है। उसके अलावा आप बाहर जाओगे, जैसे कोलंबिया यूनिवर्सिटी में जाओगे तो लोग शिकागो जो शैली है, शिकागो जो स्टाइल है उसको वो लोग प्रमोट करते हैं, उसी में वो लोग अपना काम करते हैं। उसके साथ साथ जो यूरोपियन एजुकेशन सिस्टम है उसमें शिकागो को कई जगह पे फॉलो किया जाता है, कई जगह पे APA को किया जाता है अमेरिका के कई यूनिवर्सिटी में, इसीलिए वहीं से चल करके आया है APA, American psychological association. सबसे पहले आप काम करो, APA का फुल फॉर्म लिखो, APA का और MLA का, ठीक है, और एक शिकागो, ये तीन का नाम याद रखना। देखो इसमें है बहुत सारा फॉर्मेट, लेकिन आपको जानना ही नहीं, उतना पूछा ही नहीं जाता है, तो फिर आप क्यों परेशान हो गए। पूछा तो दो ही जाता है, APA और MLA। इसका फुल फॉर्म लिख लो, American psychological, American psychological association, American psychological association. और तीसरे नंबर, दूसरे नंबर का लिख लो modern language association, modern language association. ये इसका फुल फॉर्म पूछा गया, प्रीवियस ईयर का उठा करके देखना, इसका फुल फॉर्म पूछा गया, इसलिए इस बात को ध्यान रखना। APA जो स्टाइल है साथियों, कुछ कुछ पॉइंट लिखो। जो APA स्टाइल है ना, आप लिख लो, APA स्टाइल है जो मुख्य तौर पे सोशल साइंस के सब्जेक्ट में, जैसे सोशल साइंस के सब्जेक्ट का जब बिब्लियोग्राफी तैयार करेंगे तो उस बिब्लियोग्राफी को तैयार करने में APA स्टाइल की मदद ली जाती है। APA में मतलब अधिकतर उसी में किया जाता है। और यदि ह्यूमैनिटीज़ की बात की जाए, ह्यूमैनिटीज़ का जो सब्जेक्ट है, आर्ट्स का जो सब्जेक्ट है, उसमें मुख्य तौर पर MLA स्टाइल का प्रयोग किया जाता है। तो एक सवाल यहाँ से बना कि नहीं बना, क्या बना? सोशल साइंस वाले सब्जेक्ट के लिए जब बिब्लियोग्राफी तैयार करते हैं तो निम्नलिखित में से किस फॉर्मेटिंग स्टाइल का हम लोग प्रयोग करते हैं?
APA का, MLA का, तो आपको क्या करना है, APA का करना है। और ह्यूमैनिटीज की बात की जाए, आर्ट्स वाले सब्जेक्ट की बात की जाए, तो वहाँ पर हम लोग किस स्टाइल को यूज़ करते हैं, वहाँ पर हम लोग MLA को यूज़ करते हैं, मॉडर्न लैंग्वेज एसोसिएशन को। ठीक है, समझ में आ रही बात? ठीक है। अब देखो इसमें होता क्या है, इसमें स्टाइल को, को आखिर लाया क्यों गया है, किस चीज़ को लिखने के लिए लाया गया है, क्योंकि दो स्टाइल हैं, दोनों में चीज़ों को लिखा जाता है, तब आप पकड़ के आप उसमें से देख करके आप बता सकते हो कि मतलब कौन से स्टाइल में लिखा गया है। इसमें दरअसल लिखा जाता है स्टाइल में जो लेखक का नाम होता है, उसके साथ साथ किताब का नाम होता है, प्रकाशन वर्ष होता है, प्रकाशक का नाम होता है, और कहाँ से छपा है उसका नाम होता है, और पेज नंबर से लेकर के तमाम सारी चीज़ें होती हैं। आपको यह पता करना होता है कि कहीं कहीं पे राइटर का नाम पहले है, प्रकाशन का नाम बीच में है। तो आपको बताना होता है कि निम्नलिखित में से यह जो किताब है, यह जो लिखा गया है टेक्स्ट है, वह किस स्टाइल में लिखा गया है, APA और MLA। ध्यान रखना, इन दोनों से ही सवाल पूछा जाएगा, शिकागो से कभी भी सवाल नहीं पूछा गया है और नहीं पूछा जाएगा, इसलिए आप टेंशन मत लेना। APA और MLA को समझो। अब देखो पेपर जब फॉर्मेटिंग किया जाता है तो APA और MLA को बेसिक यदि कुछ अंतर देखना हो तो पहले उसको देखते हैं, उसके बाद इसमें और जो बड़े-बड़े अंतर हैं उसको भी हम लोग देखेंगे। थोड़ा सा आप इसको समझो, कुछ कॉमन चीज़ें हैं, कुछ अलग-अलग चीज़ें हैं। एक अभी हम लोग सिमिलरिटी की बात कर रहे हैं, इन दोनों में सिमिलरिटी क्या हो सकती है, क्योंकि आखिर है तो दोनों फॉर्मेटिंग स्टाइल ही ना, तो कुछ चीज़ें तो सिमिलर होंगी। दोनों डबल स्पेस पेज का इस्तेमाल करते हैं, कितना डबल स्पेस पेज का, ठीक है। इन दोनों में सिमिलरिटी है। दूसरी, दूसरी बात, इन दोनों का जो साइज होता है ना, फॉन्ट का जो साइज होता है वो 12 होता है, यह आइडियल माना जाता है। फॉन्ट साइज, जैसे आप कंप्यूटर में टाइप करते हो ना, पीडीएफ वगैरह बनाते हो, पीपीटी बनाते हो, तो जो 12 साइज होता है ना लेटर का, वो आइडियल साइज होता है, और इसी को ये लोग मानते हैं, कौन, APA वाले भी और MLA वाले भी। इसीलिए अधिकतर जो किताब देखोगे उसमें लेटर का जो साइज होता है वो इक्वल होता है। आप कभी पढ़े हैं, आप, आप ऑब्वियस सी बात है आप किताब पढ़ते होंगे तो आप देखना लेटर का साइज इक्वल होता है। ये दोनों सेम चीज को मानते हैं, सेम कॉन्सेप्ट को। एक कॉन्सेप्ट ये लोग और मानते हैं कि पेज, जैसे मान लो ये पेज है, ठीक है, इस तरीके का ए फोर साइज पेज है, तो इन दोनों स्टाइल में ये लोग क्या करते हैं ना कि ऊपर से एक इंच छोड़ते हैं, साइड से एक इंच, राइट साइड से, लेफ्ट साइड से, सभी जगह से एक एक इंच छोड़ देते हैं चारों तरफ से, और बीच में ये लोग लिखते हैं, ठीक, बीच में लोग लिखते हैं। कौन, APA और MLA दोनों स्टाइल वाले ऐसा ही करते हैं। तो ये दो तीन सिमिलरिटी है इनके बीच में, ध्यान रखना, ठीक है। और एक बात लिख लो, APA में जो पेपर सेट किया जाता है ना, उस पेपर में चार भाग होता है। APA में पेपर में टोटल कितने भाग होते हैं, चार भाग होते हैं। और चार भाग में कौन-कौन सी चीज़ों को दिया जाता है, पहला शीर्षक, ऊपर में शीर्षक का नाम रहता है, देखना कई जगह पे जो रहता है ना, आप पेज पढ़ते हो, नोवेल वगैरह पढ़ोगे, APA स्टाइल में रहता है तो ऊपर में शीर्षक का नाम रहता है और पृष्ठ का सार दिया, मतलब पेज का सार दिया रहता है, उसके साथ साथ जो मेन उसका बॉडी है बीच में उसका चर्चा रहता है और रेफरेंस भी रहता है APA स्टाइल में। जैसे आप किताब वगैरह पढ़ते हो ना, तो जैसे इस तरीके की किताब है, मान लो पेज है, तो यहाँ पे देखोगे नीचे में कई जगह पे रेफरेंस दिया रहता है, राइटर का नाम दे दिया, किताब का नाम दे दिया, प्रकाशन का साल दे दिया। तो ये दरअसल क्या होता है, यह दरअसल APA स्टाइल का पेज है, ठीक। आप पेज को पकड़ करके बता सकते हो कि ये APA स्टाइल में लिखा गया कि MLA स्टाइल में लिखा गया। एक बार आप बस पढ़ लो यहाँ पे मन लगा के, तो मुझे पूरा भरोसा है कि आप कहीं से भी कितना भी लोग सवाल घुमाएंगे आप नहीं घूमने वाले हो। चलो आगे बात करते हैं हम लोग। अब जो इसको पकड़ेंगे वह कैसे पकड़ेंगे उसको थोड़ा सा समझते हैं, ठीक है। समझने के लिए हम लोग क्या करेंगे, कहता है कि उदाहरण से आप समझो, ठीक है। उदाहरण से ऐसे आप समझोगे ना तो फिर चीज़ें आपको समझ में नहीं आएंगी, जैसे मैं लिखवा दूंगा। तो टाइटल पेज को पहले अंतर देख लेते हैं हम लोग कि जो टाइटल पेज होता है वह APA वाले किस तरीके से लिखते हैं और MLA वाले किस तरीके से लिखते हैं। टाइटल पेज समझते हैं ना आप? नहीं समझते हैं? समझते ही होंगे, ठीक है। टाइटल पेज में कहता है ना कि पेपर में शीर्षक पृष्ठ सहित, पेपर में शीर्षक पृष्ठ सहित प्रत्येक पृष्ठ के प्रत्येक पृष्ठ के शीर्ष पर पृष्ठ शीर्ष का लेख उपयोग करते हैं। देखो APA स्टाइल में मैंने अभी ऊपर बताया कि जैसे इस तरीके का पेज होगा ना, तो यहाँ पर प्रत्येक पेज में चैप्टर का नाम लिखा रहेगा, प्रत्येक पेज में चैप्टर का नाम लिखा रहेगा। यह इसकी सबसे बड़ी खूबसूरती है, इससे आप पकड़ लोगे, ठीक। प्रत्येक पेज में यहाँ पर चैप्टर का नाम रहेगा और यहाँ पर क्या रहेगा, पेज का नाम रहेगा। हर एक पेज में रहेगा, हर एक पेज में, हर एक पेज में, ठीक। और पेज नंबर कहाँ पे रहेगा, हमेशा दाएं साइड में रहेगा। कहाँ पे रहेगा, दाएं साइड में, किसमें, APA स्टाइल में, ठीक। और पेपर का जो शीर्षक होगा वह बीच में नहीं होगा, कहाँ पे होगा, यहाँ पे होगा, लेफ्ट साइड में। इसको पकड़ने का यही तरीका, यहाँ पे टाइटल होगा और यहाँ पे पेज नंबर होगा। राइट साइड में पेज नंबर होगा, लेफ्ट साइड में क्या होगा, टाइटल होगा। किसमें, APA स्टाइल में, ठीक है। समझ गए आप बात को। चलिए MLA स्टाइल की बात करें तो MLA स्टाइल में क्या होता है कि कहता है कि MLA में पहले पृष्ठ के बाईं ओर एक शीर्ष लेख होता है, ठीक है। पहला जो पेज होता है MLA स्टाइल में उसके बाएं तरफ एक शीर्ष लेख होता है, इस तरीके से लिखा हुआ, ठीक। और इसमें क्या क्या लिखा रहता है, जैसे लेखक का नाम रह सकता है, राइटर का नाम रह सकता है, पाठ्यक्रम का नाम रह सकता है, सिलेबस का नाम रह सकता है, दिनांक रह सकता है, डेट, ये सारा चीज MLA स्टाइल का है, ठीक है। MLA स्टाइल को आप ऐसे पकड़ोगे। उसके अलावा यदि इस पेज को छोड़ दिया जाए तो बाकी के जो रेस्ट ऑफ पेज होते हैं उसमें MLA स्टाइल में क्या होता है उसको समझिए। बाईं ओर शीर्षक होता है, यहाँ पे कहाँ था, यहाँ पे दाईं ओर शीर्षक था, और MLA स्टाइल में क्या होगा, बाईं ओर, ठीक है, बाईं ओर शीर्षक।
माफ करना, यहाँ पर भी तो बाईं ओर शीर्षक था ना, यहाँ पर भी बाईं ओर शीर्षक होगा, ठीक है। और लेकिन शीर्षक के साथ साथ इसमें लेखक का नाम भी होता है, और लेखक का क्या नाम होता है, अंतिम वाला नाम। जैसे मेरा नाम अमृत राज है, ठीक, तो मेरा नाम का लास्ट वाला हिस्सा रहेगा राज, ठीक। और शीर्षक की जो चैप्टर मेरा रहेगा, मान लो कि मौर्य डायनेस्टी लिख रहे हैं तो मौर्य वंश इस तरीके से लिखा रहेगा। कहाँ पे, लेफ्ट साइड में, कहाँ पे, लेफ्ट साइड में। और यहीं पे क्या रहेगा, नीचे में पेज नंबर। यह इसको पकड़ने का तरीका है। अब मैं आपको कुछ उदाहरण से आपको बताता हूँ, उदाहरण देता हूँ, तब आप समझोगे कि इसको कैसे पकड़ा जा सकता है। एकदम आसान तरीका है। एक MLA का उदाहरण लेते हैं और एक APA का उदाहरण लेते हैं, क्योंकि सवाल जो पूछा जाता है ना, अभी तक आपको इन्फॉर्मेशन दे रहे थे, सवाल कहाँ से पूछा जाता है, अब देखते हैं कि सवाल एकदम यहीं से हूबहू पूछा जाता है। जैसे मान लो MLA स्टाइल और APA स्टाइल, ठीक, MLA स्टाइल और APA स्टाइल। MLA स्टाइल में क्या होगा कि किसी भी व्यक्ति का जो नाम होगा, ठीक है, उसका लास्ट का नाम, जैसे मेरा नाम है अमृत राज, तो राज पहले होगा, उसके बाद अमृत होगा। जैसे आप किताब पढ़ते हो ना, तो जैसे यहाँ पे लिखा अंबेडकर, यहाँ पे लिखेगा बी आर, यहाँ पे लिखेगा गांधी, यहाँ पे लिखेगा महात्मा। इस तरीके से किताब, आप किसी भी किताब को पढ़ोगे ना तो बिब्लियोग्राफी में इस तरीके से मिलेगा आपको, ठीक। तब जैसे ही यह नाम मिले आपको, लास्ट नेम पहले, ठीक, लास्ट नेम पहले और उसके बाद फर्स्ट नेम, ठीक, उसके बाद डॉट रहेगा और साथ में किताब का नाम रहेगा। जैसे मान लो मेरा किताब का नाम है मौर्यन डायनेस्टी, ठीक, मौर्यन डायनेस्टी ये मेरे किताब का नाम है, ठीक। इन्वर्टेड कॉमा नहीं है, ध्यान रखना, इन्वर्टेड कॉमा नहीं है। उसके बाद कॉमा, किताब का नाम दे दिया। उसके बाद मैंने बताया कि किताब जो है वह कब से कब का जानकारी देता है, ठीक। तो मान लो कि मौर्यन डायनेस्टी, अब मान लो कि तीन सौ सड़सठ से लेकर के एक सौ चौरासी के बीच की यह जानकारी देता है, ठीक। हम लोग बीसी की बात कर रहे हैं, एडी की बात कर रहे हैं, ठीक। यहाँ से ये मौर्यन डायनेस्टी के बारे में इतना पीरियड का जानकारी देता है। उसके बाद जो रहेगा, ध्यान से देख रहे हो ना, पहले क्या रहेगा, लास्ट नाम, उसके बाद क्या रहेगा, पहला नाम, उसके बाद क्या रहेगा, किताब का नाम, उसके बाद क्या रहेगा, पीरियड। पीरियड कहने का मतलब जिस पीरियड के लिए किताब लिखा गया है वो वाला पीरियड, प्रकाशन वाला पीरियड नहीं, ठीक। उसके बाद रहेगा प्लेस का नाम, ठीक है। उसके बाद क्या रहेगा, उसके बाद क्या रहेगा, प्रकाशन। अब मान लो कि प्रकाशन कोई लिख देते, मान लो कि रिया प्रकाशन है, ठीक है, रियाल प्रकाशन, तो ये प्रकाशन का नाम रहेगा यहाँ पर। उसके बाद प्रकाशन के नाम के बाद क्या होगा, वर्ष होगा। वर्ष, वर्ष कहाँ पे होगा, वर्ष हमेशा लास्ट में होगा, ठीक है। वर्ष कहाँ पे होगा, हमेशा लास्ट में होगा।
ब्रैकेट में यहाँ पे ईयर दे दिए, और ईयर देने के बाद यहाँ पे क्या किए, सबसे लास्ट में जो होगा पेज नंबर। इस तरीके से यह MLA स्टाइल का होगा। समझ में आ रही बात? यह क्या होगा, MLA स्टाइल का होगा। लेकिन जब APA स्टाइल में जब चल कर क्या होगा ना, तो APA स्टाइल में क्या रहेगा, एकदम आसानी से पकड़ लोगे। जैसे राज तो लिखा रहेगा तो यहाँ तक आप कंफ्यूज हो जाओगे, ठीक। लेकिन इससे आगे बढ़ोगे तो यहाँ पर जैसे अमृत इसने पूरा लिखा था ना MLA में, ये लोग अमृत पूरा नहीं लिखेंगे, केवल ए लिखेंगे। क्या लिखेंगे, केवल ए लिखेंगे। यहाँ पर देखोगे प्रकाशन का वर्ष कहाँ पे था, लास्ट में था। यहाँ पे क्या करेंगे, ए के ब्रैकेट में ही प्रकाशन दे देंगे, मान लो 2000, ठीक, प्रकाशन दे दिए। समझ में आ रही बात? उसके बाद ये लोग किताब का नाम लिखेंगे, जैसे यहाँ पे था मौर्यन डायनेस्टी, उस तरीके से किताब का नाम लिखे। उसके बाद फिर ये लोग प्रकाशक का नाम लिखेंगे, ठीक है। उसके बाद फिर प्रकाशक का नाम लिखेंगे, उसके बाद प्रेस का नाम लिख देंगे, ठीक है। संक्षिप्त में भी लिखा जा सकता है और उसको एलाबोरेट करके भी आप लिख सकते हो। और फिर पेज नंबर होगा लास्ट में। तो अंतर कैसे हम लोग पकड़े, दो तीन अंतर बेसिक आपको दिखा होगा कि यहाँ पर राज राज तो सेम था, यहाँ पे फुल नेम लिखा जा रहा है, यहाँ पे पूरा नहीं लिखा जा रहा है। यहाँ पे प्रकाशन लास्ट में था, प्रकाशन का वर्ष, और यहाँ पे शुरू में ही है। यही दरअसल मेन चीज है। यहाँ से आप पकड़ लिए तो आप फॉर्मेट को पकड़ लोगे, आपको फिर कभी भी कंफ्यूजन नहीं होगा, आप बिल्कुल आसानी से इसको सॉल्व कर लोगे, ठीक। दो नंबर यहाँ से तय है। आगे बात करते हैं हम लोग। यह था MLA स्टाइल के बारे में और उसके साथ साथ APA स्टाइल के बारे में। मेरा ख्याल है कि आपको समझ में आ गया होगा। ऐसा नहीं हो सकता है कि समझ में नहीं आया होगा, समझ में आ जाना चाहिए, ठीक है। नहीं आया होगा तो फिर आप मुझे कमेंट सेक्शन में बताना या फिर टेलीग्राम पे मुझे टेक्स्ट करना। चलो आगे बात करते हैं हम लोग दूसरे टॉपिक की तरफ चलते हैं। दूसरा टॉपिक मैंने आपको बताया था कि हम लोग चर्चा करेंगे डिजर्टेशन के बारे में। डिजर्टेशन क्या होता है और थेसिस क्या होता है। कई बच्चे जो है ना इन दोनों को एक ही समझते हैं, होता भी है लगभग सेम टाइप से, लेकिन डिजर्टेशन जो होता है हमारे यहाँ वह एमफिल में लिखा जाता है। किसमें? एमफिल वाले कोर्स में, मास्टर ऑफ फिलॉसफी वाले कोर्स में। अब भारत में बहुत कम विश्वविद्यालय में जो जो लोग एमफिल करवाते हैं, और पीएचडी तो चूंकि सब लोग करवाते हैं तो पीएचडी को ही इलाहाबाद विश्वविद्यालय में डीफिल बोला जाता है। डीफिल दरअसल कहाँ बोला जाता है? ब्रिटेन के एजुकेशन सिस्टम में डीफिल बोला जाता है। एमफिल के बाद डीफिल। हम हम लोगों ने वहीं से इस चीज़ को अडॉप्ट किया था, doctor of philosophy, master of philosophy. लेकिन अमेरिका में चूंकि उसे पीएचडी बोला जाता है तो अमेरिकन चीज़ें भी हम लोगों ने अडॉप्ट की है, तो अब हम लोग उसको क्या बोलते हैं? पीएचडी बोलते हैं डीफिल को ही, ठीक। तो डिजर्टेशन जो लिखा जाता है वो एमफिल लिखा जाता है, एमफिल में लिखा जाता है। यानी डिजर्टेशन किसके लिए लिखा जाएगा? मास्टर डिग्री के लिए। एमफिल एक प्रकार का मास्टर डिग्री है, लेकिन इंडिया में जो थेसिस लिखा जाता है वह किसके लिए लिखा जाता है? पीएचडी के लिए। तो जब आप पीएचडी करोगे ना तो थेसिस लिखना होगा, डिजर्टेशन नहीं। डिजर्टेशन जो होता है पच्चीस हजार तीस हजार शब्दों में लिखना होता है एमफिल में, एक साल डेढ़ साल का कोर्स होता है, कई जगहों पे दो साल का होता है। और थेसिस में आपको तीन चार चैप्टराइजेशन करके बहुत लंबा लिखना होता है।
400-500 पेज का बुक होता है, पेज लिमिट नहीं है लेकिन आप लिखते हो कई लोगों का 300, 400, 500 इस तरीके से होता है। तो थेसिस और डिजर्टेशन में बेसिक अंतर यही है कि यह मास्टर डिग्री के लिए लिखा जाता है और यह डॉक्टरेट डिग्री के लिए, डॉक्टरल डिग्री के लिए लिखा जाता है। समझ में आई बात? चलो, लेकिन एक बात समझो, अमेरिका में क्या होता है कि अमेरिका में सिस्टम बिल्कुल अपोजिट है। अमेरिका में यह सिस्टम क्या है, बिल्कुल अपोजिट है। अमेरिका में क्या किया जाता है कि जो डिजर्टेशन लिखा जाता है, ठीक है, डिजर्टेशन को हिंदी में बोलते हैं शोध निबंध। क्या बोलते हैं? शोध निबंध। तो अमेरिका में जो पीएचडी होता है ना, उसके लिए डिजर्टेशन लिखना पड़ता है। लेकिन इंडिया में क्या हो रहा था, इंडिया में एमफिल के लिए डिजर्टेशन लिखना पड़ता था, अमेरिका में पीएचडी के लिए लिखना पड़ता है, ठीक। उसके बाद अमेरिका में जब आप एमफिल करोगे या एमएससी करोगे, जो कि मास्टर डिग्री है ये सब, ठीक है, एमफिल करोगे, एमएससी करोगे, एमटेक करोगे, ये तमाम सारे कोर्सेज यदि करोगे तो वहाँ पे उसी में थेसिस लिखवाया जाता है। तो मास्टर डिग्री वहाँ का ज़्यादा मुश्किल है डॉक्टरेट डिग्री की तुलना में, ठीक है। तो इस बात को ध्यान रखना, वहाँ पे क्या लिखा जाएगा, उल्टा यदि आपसे पूछ लिया जाए तो ऐसा नहीं कि आप लोग कंफ्यूज हो जाना, इस बात को ध्यान रखना, ठीक है। अल्टीमेटली जेआरएफ करना है ना हम लोग को। चलो आगे बात करते हैं, आगे बात करते हैं Research Ethics के बारे में, ठीक है। Research Ethics के बारे में बात करते हैं कि जब आप रिसर्च करो तो आप एथिकली आपको मजबूत रहना जरूरी है, आपको किन किन चीज़ों पे ध्यान देना चाहिए। Research Ethics में हम लोग किन किन चीज़ों पे बात करते हैं, ठीक। अब देखो, सबसे पहले बात करते हैं कि जब आप रिसर्च करोगे, रिसर्च करोगे तो आप एक होता है इस टाइप का रिसर्च होता है ना कि उसमें आप कई लोगों का मदद लेते हो। ऑब्वियस सी बात है, किसी भी टाइप का रिसर्च करोगे तो कई लोगों का मदद लोगे, तो वह जो होते हैं ना उनको बोलते हैं पार्टिसिपेंट, ठीक है। आपके रिसर्च वाले काम में, आपके थेसिस वाले काम में वह भी पार्टिसिपेंट है, उन्होंने भी पार्टिसिपेट किया है, आपकी मदद की है। तो आपका कुछ एथिकल जिम्मेदारी बनता है कि उनके बारे में, यानी आप उनसे जो कुछ भी इंफॉर्मेशन वगैरह लिए हैं उन, उस मामले को कॉन्फिडेंशियल रखिए, उसको पब्लिकली कहीं पे नहीं बोलिए, ठीक है। तो इसीलिए Research Ethics को लाया गया है। उसके साथ साथ यह तो पार्टिसिपेंट को लेकर के आपकी जवाबदेही है, और कुछ जो एथिक्स होते हैं वह रिसर्च स्कॉलर के लिए होते हैं, जो डायरेक्टली उनको फॉलो करना चाहिए, ठीक। तो हम लोग दोनों पे बात करते हैं। एक रिसर्च स्कॉलर को पार्टिसिपेंट को लेकर के, ठीक है, जो उनको मदद किया है, जिनका उन्होंने इंटरव्यू लिया है, किसी से किसी भी प्रकार का मदद लिया है, तो उनके बारे में कौन-कौन सा चीज़ है जो ध्यान रखना चाहिए एक रिसर्च स्कॉलर को अपने पार्टिसिपेंट के बारे में। पहला चीज़ कि जब आप किसी से भी इंफॉर्मेशन लो, ठीक है, किसी से भी इंफॉर्मेशन लो अपने पार्टिसिपेंट से तो बिना रिसर्च का नहीं लो, ऐसे ही कोई भी इंफॉर्मेशन नहीं लेना चाहिए। ठीक है, कलेक्टिंग इंफॉर्मेशन बोलते हैं कि जब आप इंफॉर्मेशन कलेक्ट करो तो बिना जानकारी का कलेक्ट मत करो, ऐसे ही कलेक्ट मत करो, किसी से भी जा करके कोई भी चीज़ मत पूछो। जब उनका रिसर्च पे काम रहा हो, उनके पास अनुभव रहा हो, रिसर्च का एक्सपीरियंस रहा हो, तभी आप उनसे लीजिए, नहीं तो चूंकि वह फैक्चुअली नहीं होगा स्ट्रांग ना, तो फिर आप उसका यूज करोगे अपने रिसर्च पेपर में तो आपका रिसर्च पेपर कमज़ोर हो जाएगा और Research Ethics की ये चीज़ खिलाफ है। इसलिए जब आप पार्टिसिपेंट से जब आप इंफॉर्मेशन लेते हैं तो लेने के दौरान इस बात का ध्यान रखिए कि उन्होंने रिसर्च किया है कि नहीं, उनका क्या एक्सपीरियंस है, उनके पास क्या नॉलेज है, उनका क्या थॉट प्रोसेस है। ठीक, ऐसे ही आप कुछ भी उलूल जुलूल बात उठा करके नहीं ले लीजिए किसी से भी। ठीक है, चलो आगे बात करते हैं। जब आप किसी से मदद लो, जब आप किसी से मदद लो पार्टिसिपेंट से, ठीक है, आप किसी से भी मदद ले रहे हैं तो बिना उसके कंसेंट का, बिना उसके सहमति का, बिना उसके मर्जी का आप मदद नहीं लीजिए। जबरदस्ती उसको पैर पकड़ के नहीं या फिर बंदूक दिखा करके उससे आप मदद नहीं लीजिए, बल्कि जब आप दोनों, जब आपका पार्टिसिपेंट आपके साथ सहमति बना ले, कंसेंट बना ले, कंसेंट हो उसके अंदर क्रिएट हो जाए, आप दोनों के बीच में एक सहमति बन जाए, तभी आप उससे इंफॉर्मेशन लीजिए, ऐसे इंफॉर्मेशन नहीं लीजिए। यह सारा इथिक Research Ethics के अंतर्गत किया जाता है इसको काउंट। चौथे नंबर पे बात करते हैं, तीसरे नंबर पे आप किसी से भी कोई मदद लेते हो ना तो आप उनको इंसेंटिव जरूर दो। ठीक है, आप उनको इंसेंटिव जरूर दो। आप किसी से मदद ले रहे हो तो उनको प्रोत्साहन राशि वगैरह तो दोगे ना कुछ, वो आपको वक्त दे रहे हैं तो आप कैसे, मतलब ऐसे ही थोड़े ना, आपको तो यूजीसी पैसा दे रही है चालीस हजार पैंतालीस हजार देगी। अब जेआरएफ का पैसा बढ़ गया, पैंतालीस हजार हो गया, आप लोग को पता है कि नहीं पता होना चाहिए ना, पैंतालीस हजार हो गया पैसा। इसलिए मेहनत करके जेआरएफ कर लो ना, पूरा जीवन संवर जाएगा, पाँच साल तक बैठ के खाओगे, उसके बाद फिर प्रोफेसर बन के कहीं पढ़ाओगे, कोई दिक्कत नहीं है। इंसेंटिव जो है ना आपको देना होता है, ठीक है, अपने पार्टिसिपेंट को नहीं दीजिएगा तब आपका काम कैसे करेगा। लेकिन इंसेंटिव देने का मतलब यह नहीं कि आप उसको घूस दे रहे हैं, क्योंकि घूस देकर के आप गलत इंफॉर्मेशन और कुछ से कुछ नहीं लिखना है। तो इंसेंटिव इज डिफरेंट थिंग और bribery is very different thing, तो दोनों में बहुत अंतर है। ठीक, तो इंसेंटिव देना चाहिए। चौथे नंबर पे बात करते हैं, आप संवेदनशील जानकारी उससे कुछ प्राप्त करते हैं। जैसे मान लो कि आप उसका कुछ, अ, अ, प्राइवेट इंफॉर्मेशन आप ले रहे हो, पर्सनल इंफॉर्मेशन होता है, जैसे, अ, सेक्स के बारे में जानकारी ले रहे हैं, बहुत सारे ऐसे टॉपिक होते हैं ना, अ, जिस पे मतलब लोग बात करने से बहुत हिचकते हैं। मान लो आप गांव में किसी ऐसे सबाल्टर्न, अ, ग्रुप पे आप रिसर्च कर रहे हो जिनका कोई कंट्रीब्यूशन या फिर यूं कहो कि उनके ऊपर लिखा नहीं गया था, कंट्रीब्यूशन तो रहा ही होगा तो लिखा नहीं गया है और वो लोग अभी भी पूरे तरीके से ओपनली जी नहीं रहे हैं, खुलकर बात नहीं कर सकते हैं, तब आप उनके से, उनके से जो इन्फॉर्मेशन ले रहे हो ना, वो जो उसको कॉन्फिडेंशियल रखो, आप उसको ऐसा ही कहीं से कहीं पब्लिश मत करो, कहीं से कहीं पब्लिकली उसको नहीं बोलो। इसलिए आप जो भी सेंसिटिव इन्फॉर्मेशन गेन करते हो तो उसको आप बचा करके रखना है, उसको सही तरीके से इस्तेमाल करना है।
और पांचवें नंबर पे आप एक रिसर्च स्कॉलर हैं तो आप हमेशा इस बात का ध्यान रखें कि आपको नुकसान हो जाए वो कबूल है, लेकिन जिस व्यक्ति से आप मदद ले रहे हैं, जिस प्रोफेसर से मदद ले रहे हैं, जिस किसी व्यक्ति से, नेता से मदद ले रहे हैं, आप नेता कहने का मतलब पॉलिटिकल लीडर की बात नहीं करें, कुछ पॉलिटिकल लीडर पढ़े लिखे भी हैं तो उनका मान लो एक्सपीरियंस रहा है आपके टॉपिक पे, तो आप उनसे मदद ले रहे हो ना, तो आपको लॉस हो जाए, आपको दुख पहुंचे, कष्ट पहुंचे, कोई दिक्कत नहीं, नुकसान पहुंचे कोई दिक्कत नहीं है, लेकिन वह पार्टिसिपेंट जिससे आप मदद ले रहे हो उसको किसी भी प्रकार का नुकसान नहीं पहुंचना चाहिए, क्योंकि यह Research Ethics के खिलाफ होगा। इस बात का हमेशा ध्यान रखना, ठीक। और कॉन्फिडेंशियलिटी जो है, मैंने बताया शुरू में ही कि सभी मामले को कॉन्फिडेंशियल रखना है। आप किसी भी पार्टिसिपेंट से किसी तरीके का इंफॉर्मेशन ले रहे हैं तो उनके चीज़ों को कॉन्फिडेंशियल रखिए, क्योंकि हो सकता है उसका गलत फायदा उठा करके कोई व्यक्ति, आप तो रिसर्च करके निकल जाओ, कल होकर के उसको गांव में कोई उसको मार दिया उस इंफॉर्मेशन को लेकर के, है ना, इस बात का ध्यान रखना। चलो आगे बात करते हैं। आगे बात करते हैं कि जो रिसर्च स्कॉलर होते हैं, ठीक है, जो शोधकर्ता होता है, उसको किन किन बात से बचना चाहिए, उसको किन किन चीजों से बचना चाहिए, किन किन चीजों से परहेज करना चाहिए, ताकि Research Ethics के खिलाफ नहीं जाए वो, और एक बेहतर से बेहतरीन से बेहतरीन रिसर्च वो कर सकें, ताकि आगे सम, आने वाले समाज के लिए बेहतर हो सके और समाज को एक नई दिशा मिल सके। तो उनको किन किन चीजों से बचना चाहिए। पहला पहला उनको प्रेजुडिस जो होता है ना, पूर्वाग्रह से ग्रसित होना, उससे बचो यार, ठीक है। आप रिसर्च स्कॉलर हो तो आप पूर्वाग्रह से यदि ग्रसित हो तो आप कैसे काम करोगे। जैसे मान लो कि आप एक दलित हो, ठीक है, एक दलित छात्र हो और आप किसी स्वर्ण कम्युनिटी पे रिसर्च कर रहे हो, तो चूंकि ये तो स्वर्णों ने तो काफी दिनों तक दलितों को दबाया है, ठीक, ये बात तो आप जान रहे हैं, लेकिन सारे स्वर्ण उस तरीके से नहीं थे। लेकिन यदि आप एक दलित होकर के आप एक परसेप्शन बना लेते हैं कि स्वर्ण सभी के सभी एक ही जैसे हैं और आप उस थ्योरी को इंप्लीमेंट करेंगे जब आप अपने रिसर्च पेपर में, तो वह पूर्वाग्रह से ग्रसित होना, इसका मतलब है कि आप Research Ethics के खिलाफ जा रहे हैं। यह काम बिल्कुल ही गलत है। एक रिसर्च स्कॉलर का कोई जाति नहीं होता है, कोई धर्म नहीं होता है, वह बस एक इतिहास का विद्यार्थी होता है, वह केवल एक रिसर्च स्कॉलर है, वह उसको न्यूट्रल होना चाहिए। जैसे जर्नलिज्म के बारे में कहा जाता है ना कि आप न्यूट्रल रहो, उसी तरीके से एक रिसर्च स्कॉलर को हमेशा न्यूट्रल रहना चाहिए। यह सेम चीज उलट भी सकता है। मान लो कि एक स्वर्ण व्यक्ति है, वह दलित पर रिसर्च कर रहा है, तो वह भी दलित को लेकर बायस हो सकता है कि अरे ये लोग आ, मतलब बहुत तरह का परसेप्शन चलता है ना सोसाइटी में, तो उसको लेकर के वो अपने तरीके से चीजों को डील कर सकता है। तो यह दोनों मतलब दोनों चीज जो है ना वो गलत है। अब एक मुस्लिम कर रहा है किस पे, हिंदू पे रिसर्च कर रहा है, ठीक, तो उसके मन में कुछ परसेप्शन है तो वो उस परसेप्शन का गलत इस्तेमाल कर सकता है। तो आप तो गलत इस्तेमाल करेंगे और आपकी वजह से पूरा का पूरा रिसर्च पेपर गलत होगा, आपका प्रेजुडिस रिसर्च पेपर में जाएगा, फिर आपके बच्चे पढ़ेंगे, जो आने वाली पीढ़ियां हैं, देश की पीढ़ियां, वो पढ़ेंगी, तो पूर्वाग्रह से ग्रसित वाला रिसर्च पेपर चला जाएगा ना। इसीलिए आप न्यूट्रलिटी बना करके रखना है, इस बात को ध्यान रखना है, ठीक। दूसरे नंबर पर आपको क्या करना है, कि जो भी चीज़ हो, ठीक है, जो भी चीज़ आपको मतलब जो आप रिसर्च कर रहे हो उसमें कोई भी प्रॉब्लम आ रहा है, किसी भी तरीके का कोई भी प्रॉब्लम आ रहा है, तो उस प्रॉब्लम के लिए आप जो भी आ, उसका साधन हो सकता है उसको सॉल्व करने के लिए, ठीक है, उन तमाम सारे साधन का इस्तेमाल करें, लेकिन किसी भी गलत प्रकार के साधन का इस्तेमाल ना करें, ठीक है, उसका गलत इस्तेमाल ना करें। कई लोग करते हैं ना, गलत इस्तेमाल करते हैं, चीज़ों को अपने तरीके से मैनिपुलेट कर देते हैं, इंटरप्रेट कर देते हैं, उस चीज़, उन सारे चीज़ों को नहीं करना है। तीसरा चीज़ यह ध्यान रखना कि जैसे बहुत सारे रिसर्च मेथड हैं जो केवल सोशल साइंस में यूज़ किए जाते हैं, इसलिए आप जिस सब्जेक्ट के विद्यार्थी हैं उस सब्जेक्ट में कौन सा रिसर्च मेथड फिट बैठता है, यानी जो मेथोडोलॉजी होगा आपका वो सब्जेक्ट के अकॉर्डिंग रेलेवेंट होना चाहिए। ऐसा नहीं कि आप कोई भी मेथड इस्तेमाल कर रहे हो, ऐसा बिल्कुल नहीं होना चाहिए, Research Ethics के बिल्कुल खिलाफ होगा। और चौथे नंबर पे लिखो, और चौथा जो होगा ना वो गलत कोई भी चीज़ नहीं करना यार। देखो इंफॉर्मेशन तो बहुत सारा है, तो कई लोग क्या करते हैं ना, रिपोर्ट को या डेटा को गलत तरीके से इंटरप्रेट करके आपके सामने उसको पेश करते हैं। यह काम बिल्कुल भी नहीं करना है, रॉन्ग रिपोर्टिंग नहीं करना है, गलत रिपोर्टिंग नहीं करना है, इनकरेक्ट रिपोर्टिंग नहीं करना है, इंफॉर्मेशन का सही यूज करना है, सकारात्मक यूज करना है, ठीक है। लेकिन कई चीज़ें जैसे आलोचनात्मक और नकारात्मक में बहुत अंतर है। आलोचना एक अलग चीज़ है, नकारात्मक चीज़ जो है वो बिल्कुल अलग चीज़ है, ठीक। तो आपको ध्यान रखना है कि आप न्यूट्रल रहें, जो भी चीज़ है उसको हूबहू लिखें। लेकिन अभी बहुत सारे सरकार ऐसे हैं जो मतलब ऐसे इन्फॉर्मेशन थे जिसको वो लोग हाइड करने की कोशिश कर रहे हैं, किया जा रहा है, कई जगहों पे किया जा रहा है। बहुत सारे इंस्टीट्यूट हैं जहाँ पे कुछ से कुछ कैसे भी कैसे फैक्ट को मैनिपुलेट किया जा रहा है, आप समझ रहे हो। चलो, और पांचवें नंबर पे आपके पास किसी भी प्रकार का नॉलेज है तो यार नॉलेज का जो है ना अप्रोप्रिएट यूज करो यार, इसका सदुपयोग करो, दुरुपयोग नहीं करना है रिसर्च स्कॉलर हो तो, ठीक है। क्योंकि रिसर्च स्कॉलर आप समझ रहे हो ना, स्कॉलर का मतलब विद्वान होता है, तो आपके पास तो नॉलेज होगा ही, तो आप अपने नॉलेज का गलत इस्तेमाल नहीं करना, इस बात का हमेशा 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 ध्यान रखिएगा, ठीक है। ये सारी चीज़ें थी। एक दो बिंदु और लिखते हैं कि Research Ethics से हम लोग कैसे बच सकते हैं, ठीक है। Research Ethics से कैसे बचा जा सकता है, उसके लिए कौन-कौन से चीज़ों का ध्यान रखना है, या फिर यूं कहो कि रिसर्च में जो एथिक्स होता है, एथिकल चीज़ें हैं, जो नैतिकता है, उसको और कैसे हम लोग बढ़ा सकते हैं, कौन-कौन क्रियाकलाप करके किस तरीके से उसको और हम लोग मोरली बूस्टअप कर सकते हैं। उसमें एक दो पॉइंट लिखो। Research Ethics को और प्रमोट करने के लिए हम लोग क्या कर सकते हैं, एक तो हम लोग कहते हैं कि स्वैच्छिक तौर पे, ठीक है, स्वेच्छा से आपका जो पार्टिसिपेंट है स्वेच्छा से भागीदारी उसको लेनी चाहिए, ठीक है। यदि वह स्वेच्छा से भागीदार बनता है आपके रिसर्च में तब बहुत बेहतरीन होगा, तब बहुत अच्छा काम होगा, आपको खुद ही उसको अप्रोच करना नहीं होगा। तो जब वो खुद से भाग लेगा तब सोचो आप कितना बेहतर काम करोगे, आपको बहुत ज़्यादा मेहनत नहीं करना पड़ेगा, ठीक।
चलो, और इसमें क्या करना है, जब आप काम करो ना तब स्क्रीनिंग समझते हो, स्क्रीनिंग टेस्ट, जैसे अब मैं एनडीए का तैयारी करता था ना तो स्क्रीनिंग टेस्ट होता है, एक इंटरव्यू में जाओगे तो स्क्रीनिंग टेस्ट होता है, उसमें आ, बहुत बहुत महत्वपूर्ण टेस्ट है, उसमें पहले ही दिन कई बच्चों को निकाल दिया जाता है। जैसे आप कोई भी इंफॉर्मेशन जब गेन करो ना, या फिर किसी भी व्यक्ति को आप पार्टिसिपेंट बना रहे हो अपने रिसर्च के फील्ड में या फिर अपने रिसर्च वर्क में, तो उसका पहले स्क्रीनिंग कर लो, उसका जांच पड़ताल कर लो, ठीक है। और इस टाइप का व्यक्ति होना चाहिए, थोड़ा टॉलरेंट टाइप का हो यार, ऐसा नहीं कि मतलब कुछ बोल दिए तो वो निकल गया बीच में ही, तब फिर आपका रिसर्च तो गड़बड़ हो जाएगा, इस बात को ध्यान रखिएगा। इसीलिए स्क्रीनिंग कर लीजिए पहले, ठीक है, कि सही आदमी है कि नहीं है। तो बीच में छोड़ उड़ के चला गया तो क्या करोगे, रोगे ना बैठ के, ठीक। चलो आगे एक बात करते हैं ना, एक आता है पायलट स्टडी। इससे सवाल एक बार पूछा गया था कि पायलट स्टडी होता क्या है दरअसल, ठीक। पायलट स्टडी के बारे में कहा जाता है कि जब आप डेटा जो कलेक्ट करते हो ना, ठीक है, डेटा जब कलेक्ट करते हो तो उससे क्या-क्या लॉस हो सकता है, ठीक है। डेटा कलेक्शन से कई सारे, चूंकि उससे फायदे भी हैं लॉस भी हैं, तो डेटा कलेक्शन से क्या-क्या लॉस हो सकता है उस चीज़ को यदि आप पहले ही अध्ययन कर लेते हो, उस चीज़ को यदि आप पहले ही समझ लेते हो कि इससे यह यह लॉस हो सकता है, उस स्टडी को ही दरअसल पायलट स्टडी बोला जाता है। तो हर एक रिसर्च स्कॉलर को डेटा कलेक्ट करने के बाद या फिर उससे पहले पायलट स्टडी करना चाहिए, ठीक। चलो उसके बाद लिखो, आ, पांचवें नंबर पे, चौथे पांचवें नंबर पे लिख लेते हैं, चौथा या पांचवा जो भी हो, ठीक। पांचवें नंबर पे लिखते हैं कि कुछ जो गवर्नमेंट होते हैं, हालांकि इस नियम से यार सहमत नहीं हूं मैं, ठीक है, ये क्या मतलब होता है कि गवर्नमेंट के अकॉर्डिंग चलो, लेकिन गवर्नमेंट रेगुलेशन जो होता है ना उसको फॉलो करना है, ठीक। इन लोगों ने कहा है कि सरकार के नियम जैसे राज्य और केंद्रीय कानूनों का निर्माण समाज एवं उसके व्यक्तित्वों की व्यक्तियों की रक्षा के लिए किया जाता है, ठीक। अब देखो ये लोग कहता क्या है ना कि सरकार जो है कोई भी रूल्स एवं रेगुलेशन बनाती है वह व्यक्ति के, वो पर्सन के किस लिए, उसके सुरक्षा के लिए बनाती है। लेकिन तुम देखोगे कि लॉ वगैरह जो बनाए जाते हैं वो मोस्टली किसके लिए बनाए जाते हैं, गरीबों के लिए बनाए जाते हैं। जैसे अभी देखो हाल ही में एक वीडियो वायरल हुआ, एक रिक्शा वाला जो था बिना मास्क का जा रहा था, उसको पुलिस वालों ने खूब पीटा। लेकिन भारत में इतने जगह पे चुनाव रैलियां हो रही, कितने सारे लोग आ रहे हैं भीड़ में, लाखों करोड़ों लोग आ रहे हैं, गृह मंत्री भी बिना मास्क के घूम रहे हैं, तो क्या पुलिस उनको कूट सकती है? नहीं कूट सकती है। तो गवर्नमेंट का रेगुलेशन कैसे मान लिया जाए कि वो बायस नहीं है? लेकिन फिर भी इसको यहाँ पर रखा गया है तो मैं क्या कर सकता हूँ, मैं मुझे तो आपको बताना है, लेकिन पर्सनली यदि आप मुझसे पूछें तो ये गलत है, ठीक है। गवर्नमेंट रेगुलेशंस के अकॉर्डिंग आपको काम करना है। तो गवर्नमेंट मान लो कि ऑटोक्रेटिक भी तो हो सकती है ना, भारत में तो सो कॉल्ड डेमोक्रेसी है ही। आपको लगता है कि भारत में डेमोक्रेसी बचा है? नहीं बचा है। तो ऑटोक्रेटिक यदि गवर्नमेंट हो तो क्या उसके अकॉर्डिंग चलेंगे? तो ऑटोक्रेटिक होना भी अपने आप में बायस्ड होना है ना, यह भी तो पूर्वाग्रह से ग्रसित होना है, तो फिर कैसे रिसर्च बेहतर हो पाएगा? लेकिन रिसर्च को और ज़्यादा एथिकल बनाने के लिए इन लोगों ने कहा कि गवर्नमेंट के जो रूल्स और रेगुलेशन है उसको ध्यान में रख करके काम करना है। चूंकि इसलिए ध्यान में रखना है क्योंकि गवर्नमेंट जो रूल रेगुलेशन बनाती है ना, वो मतलब देश के लोगों के सुरक्षा के लिए बनाती है, उनके, उनको फायदा पहुंचाने के लिए बनाती है, समाज को संगठित करने के लिए। बाकी सारी चीज़ें तो आप समझते ही हैं। तो इस वीडियो में इतना ही, फिर मिलेंगे हम लोग अगले लेक्चर में। आप ऐसे ही पढ़ाई करते रहें और लोगों से प्यार करते रहें। Thank you very much और अपना ख्याल रखिएगा।